हालो फ्रेंट्स आप देख रहें आपका चनल शेह बजार विद आयूश और दोस्तों बात करेंगे इस वीडियो में भारत हाइवेज इन्विट आईपयो के डे टू सब्सक्रिप्शन के बारे में इसको लेकर काफी कॉमेंट भी आ रहे थे कि सर इसके बारे में बात करेंग अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अब लोग चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा यानि एक अगर आप लोट लगाना चाहेंगे तो आपको 15,000 रुपीज यहां पर पे करने पड़ेंगे क्योंकि 15,000 रुपे का इसका शेयर है और 800 शेयर आपको मिल रहे तो उसकी वैल्यू की सबसे 15,000 रुपीज आपको यहां पर पे करने पड़ेंगे for a single lot कुल भिला कि दोस्तो 2500 करोड का इस IPO का size है पूरा का पूरा fresh issue है और BACNCP list होगा लेकिन यह दोस्तो एक आम IPO नहीं है यह basically एक book built issue Invit है अब Invit का मतलब क्या होता है Invit का मतलब simple सी बात है infrastructure investment trust ठीक है देखिए company जैसे इसका नाव आप देख सकते है भारत highways अब यह company देखिए operate भी करती है manage भी करती है और इस तरीकी से highways के उपर काम भी करती है और अलग-अलग से देखिए projects भी उठाती है तो इस तरीकी का इसका business है और इसके business में बात करता हूं तो company का majorly क्या काम है acquire, manage, or invest in portfolio of infrastructure assets अब infrastructure assets में देखिए बहुत सारी चीज़े आ सकती है उसमें जो भी देखिए infrastructure assets है वो यह company manage करती है अंडर agreement होता है, इनका एक row for agreement होता है, GRL के अंडर तो उसके अंदर दोस्तो company काम करती है फिर उनको invite grant किया जाता है, तो इस तरीके से पुरी process होती है but specifically, यहाँ पर यह क्या है, यह एक infrastructure की investment trust है अब मालीजे for example, मैंने कोई road बनाया, ठीक है let's say, ऐसा तो है नहीं कि देखिए road अगर अच्छा बना रहे है, पुरा जो national highways बन रहे है तो बहुत जल्दी बन जाएगा, ऐसा नहीं है, टाइम लगता है उसको बनाने में वो जो toll tax लेती है, ताकि वो पैसा recover कर सके, उसको यह company manage करती है यानि जो भी उसके income कमाती है, वो यह कमाती है, लेकिन उसको acquire करने के लिए पढ़ता है फिर invest करती है उसको और infrastructure assets के अंदर वो पैसा, तो इस तरहीं चलता है इसलिए अगर आप इनके revenues देखेंगे, तो वो ऊपर नीचे होते रहते हैं उदर कोई बहुत बड़ी बात नहीं, जैसे कि यहाँ पर आप देखेंगे 2170 करोड का revenue था फिर वो घटा 1600 करोड, फिर 1530 करोड, जरूर ही नहीं कि देखेंगे इनका अगर यहाँ पर revenue घट रहा है तो profit भी घटे हो सकता है कि देखेंगे जिस समय कंपनी ने पैसा लगाया था उस समय कंपनी का उतना कुछ मुनाफ़ा नहीं आरता लिस्टिंगे इनका expectation कर भी है तो max to max 5% उस साथ को आपको यहाँ पर लिस्टिंगे नहीं मिलने वाला है इसके अंदरा पैसा लगा सकते हैं कि आपको अगर dividend income चीए तो देखेंगे यह dividend अच्छा देता है बहुत सारे जो investment trust है वो almost 10% 11% तक कि dividend yield दे देता है तो अगर मारीजे आप 11% का आपको dividend yield मिलता है तो अगर क्या उससाब से आप यहाँ पर satisfy दूसरी बात देखेंगे इंटरेस income भी होती है लग सी वो भी companies यहाँ अपने shareholders को बाढ़ती है income तो इस तरीके से उसके आपर पैसा आपको बनता बने जानाता है majorly देखे जो पैसा बनेगा वो dividend से बनेगा इस बत का जियान रखना है मदब आपने लगा जी तो return तो छोड़ दीजे लेकिन आपको dividend से पैसा बनता जाएगा इस प्रकार कि यहाँ पर expectations होती है और इस dividend almost हर quarter में companies बाठती है जैसे हमने का 11% तक का dividend deal बन सकता है आपका over the period of time अब इसके अंदर दोस्तों shares कैसे बाठेगा है देखे shares कुल मिलाकर 100% में से company ने 39.21% अपने anchor investors को दे दिये ठीक है उसके बाद दोस्तो 33.16% QIB के पास जाता है और उसके बाद जाता है दोस्तों बचा हुआ बाकी का others के पास और इस तरीके सा 100% जो यहाँ पर shares है वो basically बाठे जाते है between different investors अब इस बात का दियान रखना है आपको कि इसके अंदर कोई retail category नहीं होती है ना ही कोई H&I category होती है अगर आप लगाना चाहते है तो दोस्तों आप H&I या फिर retail नहीं आप बलकि other category में गिने जाएंगे इस बात का दियान रखना है अगर आप इस invite के ना लगा रहे और जैसे हमने का इसको अगर आप पैसा लगा रहे तो इसको इस तरीकी से ना लें कि मुझे लिस्टिंग इन होता हुआ निज़र आएगा इस पर आपको देखिए इंट्रेस्ट इंकाम इस तरीके से बन जाएगी जैसे कि एक अब बात करते हैं कितना सब्सक्रिप्शन डेटा है तो सब्सक्रिप्शन पर आगए अब यहां पर देखिएंगे कितना दोस्तों क्यू आप अगर आप देखिएंगे तो कितना इस इस इशो में पैसा लगा है कितना लगाया गया है उनली 0.02 टाइम्स कुल्म लाके 5 करोड 61 लाक 88 थाजन शेयर्स ओफर किये गए और अभी तक 10 लाक शेयर्स के लिए कुल्म लाकर आप्लिकेशन जो है वो रिसीव हुई है इसमें सब्सक्रिप्शन लगाया है और कुछ mutual funds ने इस इशो में पैसा लग अधर इंवेस्टर्स ने आवे तक कुल्म लाके 2.24 टाइम्स इस इशो को भर दिया है यानि कुल्म लाके 4 करोड 68 लाक शेयर्स ओफर किये गए थे और 10 करोड शेयर्स के लिए आप्लिकेशन जो है वो रिसीव हो चुकी है इसमें आप अगर कॉप्रेट्स का देखिएंग इशु है दोस्तों वो अभी तक 1.03 टाइम्स भर चुका है यह फुली सब्सक्राइब हो चुका है यह इशु राइट यह इंविट पूरा भर चुका है लेकिन मेजरली मुझे यह देखना है कि कितना पैसा आता है इसके अंदर QIB की तरफ से लेकिन अगेन क्या QIB जाता ल रहता है जो IPO होता है वैसा नहीं है इसकी कोई gray market भी नहीं है तो इसका मतलब क्या है कि कि कहां पर लिस्ट होगा लिस्ट कहां पर होते जादर से जादा देखे कोई 100 रुपर का इंविट आता है तो वो कभी 102 पर लिस्ट हो गया इस तरीके से दूस्ते में पर listing होती है कोई खास उपर लिस्टिंग होने की expectations रहती नहीं है और उसके बाद भी majorly man देखा है कि उनकी prices नीचे जाती है वहाँ पर भी कोई खास पैसा बनता नहीं है थोड़ा बहुत देखे बाजार अच्छा चले तो पैसा बन जाए बट moreover देखे मेरी expectations जादा नहीं रहती है हाँ अगर जैसे मैंने का अगर आप जैसे आप FD में पैसा लगाते है FD में जैसे कि आपको 7% का interest मिल जाए max to max लेकिन यहाँ पर 11% की dividend deal 10% की dividend deal इस तरीके से दोस्तों आपर पैसा बन जाता है तो वो एक अच्छी income हो जाती है वो बढ़िया बात है तो उसे साब से याद रखेगा यह जो issue है वो रहेगा अगर आपको dividend yield चाहिए dividend income चाहिए तो यह जो होते हैं यह बढ़िया रहते है जैसे कि अभी हाली है आपको पता है REIT आया था तो यह सब इस तरीके से पैसे कि max to max 605 रुपे तक लिस्ट हो सकता है इस से उपर तो और listing हो ही नहीं सकती है इस बात का भी आपको ध्यान रखना है तो फ्रेंट इस वीडियो में इतना ही था होपफ़ले आपको समझ में आओगा इनविट को लेकर बाकी मैं आपको recommend करूँगा कि एक detail वीडियो में इनविट पर अल्लेडी बना रखा है उसमें हमने सब कुछ बात करिए तो आप जाकर वो वीडियो चेक आउट कर सकते है उस वीडियो में हमने पूरा समझाया है इनविट होता गया है तो friends इस वीडियो झाल झाल झाल